तो Hello viewers, exam study classes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। और आज का जो टॉपिक है वह है कुछ चर्चित महिलाएं, इनकी 2021 और 2022 की जो प्रमुख महिलाएं हैं और वो चर्चा में रही हैं अपने किसी ना किसी कार्य के लिए। तो आज हम उसी टॉपिक को कवर करेंगे। और बहुत सारी महिलाएं हैं जो कुछ भारतीय भी हैं, कुछ अंतर्राष्ट्रीय हैं, तो उन सभी महिलाओं को हम की चर्चा करेंगे, किस पद पर वो आसीन हुई हैं और चर्चा में क्यों आई हैं। तो अगर चैनल पर पहली बार आप विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रा सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ वीडियो को शेयर ज़रूर करें। तो चलिए फिर शुरू करेंगे हम अपना ये सेशन। और तो सबसे पहले देखिए, पहली जो महिलाएं हैं वह हैं जानवी डांगेती। ठीक है, जानवी डांगेती ये पहली महिला हैं और चर्चा में क्यों हैं? ये आंध्र प्रदेश की हैं, इतना याद रखेंगे, ये आंध्र प्रदेश की हैं और अमेरिका के कैनेडी स्पेस सेंटर में नासा के अंतर्राष्ट्रीय वायु और अंतरिक्ष कार्यक्रम में प्रशिक्षण पूरा करने वाली ये पहली महिला हैं, तो इस कारण से ये चर्चा में रही हैं। ठीक है, तो आंध्र प्रदेश की हैं जानवी डांगेती और कैनेडी स्पेस सेंटर में जो नासा के अंतर्राष्ट्रीय वायु और अंतरिक्ष कार्यक्रम है उसमें इनको ट्रेनिंग को पूरा किया है और पूरा ऐसा करने वाली पहली भारतीय महिला हैं। सेकंड है शांति श्री धुलीपुड़ी। तो शांति श्री धुलीपुड़ी ये चर्चा में क्यों है? तो ये कौन है? देखिए, सावित्री बाई फूले विश्वविद्यालय पुणे में कौन थी? ये राजनीति विज्ञान की प्रोफेसर हैं और इन्हें हाल ही में क्या किया थी? जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय नई दिल्ली की पहली महिला चांसलर के रूप में से नियुक्त किया गया है। ठीक है, तो जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय नई दिल्ली की पहली महिला कुलपति के रूप में इसको इनको नियुक्त किया गया है। तो ये शांतिश्री धुलीपुड़ी इस कारण से चर्चा में रही हैं और इम्पोर्टेंट होंगी सभी महिलाएं। थर्ड है, देखेंगे तो थर्ड है रश्मिका मंथाना। ठीक है, रश्मिका मंथाना है थर्ड। और ये जो चर्चा में रही हैं, क्यों रही हैं? देखिए, फोर्ब्स इंडिया द्वारा जारी सबसे प्रभावशाली एक्टर्स की सूची में।
इन्होंने प्रथम स्थान प्राप्त किया है। ये एक अभिनेत्री हैं, एक्ट्रेस हैं और रश्मि रश्मिका मंदाना, और इन्होंने फोर्ब्स द्वारा जो जारी की गई है लिस्ट, उसमें एक्टर्स की सूची में इन्होंने पहला स्थान प्राप्त किया है। नेक्स्ट है जारा रदरफोर्ड। जारा रदरफोर्ड, तो जारा रदरफोर्ड ये कौन है? देखिए बेल्जियम ब्रिटिश पायलट हैं और अकेले ही उड़ान भरने वाली दुनिया की पहली महिला हैं। अकेले ही दुनिया की पहली महिला हैं जिन्होंने उड़ान भरी है। और इन्होंने जो उड़ान भरी थी वो उड़ान माइक्रोलाइट विमान से इन्होंने पूरी दुनिया का चक्कर लगाया है। ठीक है, जारा रदरफोर्ड माइक्रोलाइट विमान से इन्होंने पूरी दुनिया का चक्कर लगाया है और ये उड़ान ऐसा करने वाली दुनिया की पहली महिला हैं। आगे देखते हैं तो अदिति माहेश्वरी, अदिति महेश्वरी और ये राजस्थान की रहने वाली हैं। इन्हें अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस जो हम 11 अक्टूबर को मनाते हैं, तो 11 अक्टूबर 2021 को इन्हें एक दिन के लिए भारत में ब्रिटिश उच्चायुक्त का पदभार प्रदान किया था। ठीक है, इतना भी याद रखें कि पूछा जा सकता है कि एक दिन के लिए भारत में ब्रिटिश उच्चायुक्त का पदभार संभालने वाली महिला कौन है, तो अदिति माहेश्वरी। नेक्स्ट है गीता गोपीनाथ हैं और ये कौन है, एक इकोनॉमिस्ट हैं, यानी कि अर्थशास्त्री हैं और इन्होंने ये कौन है, भारतीय हैं और अमेरिका में ही रहती हैं, अमेरिकी मूल की हैं, भारतीय अमेरिकी मूल की प्रमुख अर्थशास्त्री गीता गोपीनाथ। इनको अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि आईएमएफ की उप प्रबंधक निदेशक के रूप में इनको नियुक्त किया गया है, तो इस कारण से ये चर्चा में रही हैं। तो ये भी आप याद रखेंगे और सभी जितनी भी महिलाएं सभी इंपॉर्टेंट हैं, आप सभी को एक बार रिवाइज जरूर करें और यहाँ से आपको एक प्रश्न जरूर बनेगा और एक से दो प्रश्न बनने की पूरी पूरी संभावना रहेगी किसी भी परीक्षा में अगर आप अपेयर होते हैं। देखिए आगे हैं अलका मित्तल और ये अलका मित्तल जो है कौन है, इनको चर्चा में क्यों रही है? देखिए जो सार्वजनिक क्षेत्र की जो oil and natural gas corporation limited है ओएनजीसी, इसकी महिला है, ये पहली महिला अंतरिम अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है इनको। ठीक है, अंतरिम अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक, प्रबंध निदेशक इनको नियुक्त किया गया है और इस कारण से ये चर्चा में रही है ओएनजीसी की।
अलका उपाध्याय, और अलका उपाध्याय कौन है? ये भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग की पहली महिला हैं जो नियुक्त हुई हैं। अब तक इस पे, इस पद पर किसी को भी नियुक्त नहीं किया गया था। तो अलका उपाध्याय नहाई की, नहाही, ठीक है, एन एच ए आई नहाई की पहली महिला अध्यक्ष नियुक्त किया गया है इनको, और इम्पोर्टेंट होंगी, पूछा जा सकता है कि ओ एन नहाई की पहली महिला अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया, तो अलका उपाध्याय। नेक्स्ट है captain Amy Barnsmith. Captain Amy Barnsmith हैं, और ये जो चर्चा में रही हैं, क्यों रही हैं? चर्चा में रहने का इनका जो कारण है वो है कि अमेरिकी विमान वाहक पोत यूएसए अब्राहम लिंकन की कमान संभालने वाली ये पहली महिला हैं। ठीक है, अमेरिकी विमान वाहक पोत यूएसए अब्राहम लिंकन की कमान संभालने वाली ये पहली महिला हैं, कैप्टन एमी बार्न स्मिथ हैं, और ये इस कारण से चर्चा में रही हैं। नेक्स्ट है माधवी पुरी बुध। माधवी पुरी बुध, इनको हाल ही में भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड सेबी की पहली महिला अध्यक्ष चुना गया है, जिस कारण से ये चर्चा में रही हैं। और नेक्स्ट है नीमाबेन आचार्य। और नीमाबेन आचार्य ये कौन बनी, क्यों चर्चा में आई हैं? क्योंकि गुजरात विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष इनको नियुक्त किया गया है। गुजरात विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष के पद पर इनको नियुक्त किया गया है नीमाबेन आचार्य। ठीक है, नीमाबेन आचार्य। नेक्स्ट है अनीता आनंद है, और ये अनीता आनंद जो चर्चा में रही हैं, देखिए कनाडा के प्रधानमंत्री जो हैं जस्टिन ट्रूडो, ठीक है, कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो को देश के रक्षा मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है। ठीक है, भारतीय मूल की अनीता आनंद को कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने देश की रक्षा मंत्री के रूप में इन्हें नियुक्त किया गया है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है आश्रिता वी ओलेटी, इंपॉर्टेंट है आश्रिता वी ओलेटी, इंपॉर्टेंट है ये भी, और चर्चा में रहने का कारण है इनका। देखिए ये कौन है, ये स्क्वाइन स्क्वाड्रन लीडर हैं, और ये भारतीय वायुसेना में पहली और एकमात्र महिला हैं जो उड़ान परीक्षण इंजीनियर के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। उड़ान परीक्षण इंजीनियर के रूप में इनको नियुक्त किया गया है आश्रिता वी ओलेटी, भारतीय वायुसेना की पहली और एकमात्र महिला हैं।
नेक्स्ट है उज्ज्वला सिंघानिया। उज्ज्वला सिंघानिया और इन्हें हाल ही में फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन का राष्ट्रीय अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। प्रियंका राधाकृष्णन, प्रियंका राधाकृष्णन के चर्चा में रहने का कारण क्या है और इम्पोर्टेंट है, इनके ये भारतीय मूल की हैं और इन्हें न्यूजीलैंड की सरकार में क्या कैबिनेट मंत्री नियुक्त किया गया। पूछा जा सकता है कि न्यूजीलैंड की सरकार में पहली महिला नियुक्त होने वाली भारतीय मूल की कौन से हैं, तो ये हैं प्रियंका राधाकृष्णन। ठीक है, प्रियंका राधाकृष्णन है और इन्हें न्यूजीलैंड की सरकार में कैबिनेट मंत्री के रूप में इनके नियुक्त किया गया है, जिनके चर्चा में रहने का कारण है। आगे हैं मायवा माविया सुदान है और माविया सुदान कौन है? ये ये भारतीय वायुसेना में फाइटर पायलट बनने वाली जम्मू कश्मीर की पहली महिला फ्लाइंग ऑफिसर हैं माविया सुदान है। नेक्स्ट है प्रीति सिन्हा और प्रीति सिन्हा ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि संयुक्त राष्ट्र पूंजी विकास कोष ने हाल ही में भारतीय मूल की प्रीति सिन्हा को अपना कार्यकारी सचिव नियुक्त किया है। अपना कार्यकारी नियुक्त सचिव किया है संयुक्त राष्ट्र पूंजी विकास कोष ने और ये भारतीय मूल की हैं प्रीति सिन्हा, इनके चर्चा में रहने का कारण है। नेक्स्ट विद्या बालन और विद्या बालन के चर्चा में रहने का कारण है क्या कि इनके नाम पर जो जम्मू कश्मीर भारतीय सेना है, भारतीय सेना ने कश्मीर में एक शूटिंग रेंज का नाम रखा गया है विद्या बालन के नाम पर। नेक्स्ट है जयंती घोष और ये भारतीय अर्थशास्त्री हैं और इन्हें संयुक्त राष्ट्र महासचिव बहुपक्षवाद पर संयुक्त राष्ट्र के नव स्थापित सलाहकार बोर्ड के सदस्य के रूप में इनको नियुक्त किया गया है जयंती घोष। प्रीति सिन्हा, चलिए हम इन्हें देख चुके हैं प्रीति सिन्हा, ठीक है, कौन है ये? अंतर संयुक्त राष्ट्र पूंजी विकास कोष में कार्यकारी सचिव नियुक्त की गई है ये। नेक्स्ट है जैस्मिन हैरिसन। जैस्मिन हैरिसन और इनके चर्चा में रहने का जो कारण है वो है ये यूनाइटेड किंगडम की हैं, यूके की। अटलांटिक महासागर को अकेले नौका से पार करने वाली सबसे कम उम्र की महिला हैं। ठीक है, अटलांटिक महासागर को अकेले नौका से पार करने वाली सबसे कम उम्र की ये महिला बनी है। और इन्होंने अपनी ये जो यात्रा थी, जो जर्नी थी, इसको पार करने की, वो कनारी द्वीप से इनको इन्होंने शुरू की थी और कैरिबियाई द्वीप है कि एंटीगुआ, यहाँ पर आकर के इन्होंने अपनी यात्रा को विराम दिया, अपनी यात्रा को यहाँ पर आकर समाप्त किया। और सबसे कम उम्र की महिला हैं जिन्होंने अटलांटिक महासागर को अकेले ही नौका के द्वारा पार किया है।
नेक्स्ट है दुनिया की सब दसवीं सबसे ऊंची चोटी है माउंट अन्नपूर्णा, ठीक है, माउंट अन्नपूर्णा, और इसको इस पर चढ़ाई करने वाली पहली भारतीय महिला बनी है, ये पहली भारतीय महिला हैं प्रियंका मोहिते, ठीक है, प्रियंका मोहिते का नाम याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट होगा। ये पहली महिला है जो दसवीं जो ऊंची चोटी है अन्नपूर्णा, और इसे इस पर चढ़ाई करने वाली पहली महिला है ये। तो बताइए कमेंट बॉक्स में कि अन्नपूर्णा जो चोटी है ये कहाँ पर है, इसका जवाब आपने हमें कमेंट बॉक्स में देने की दीजिए। नेक्स्ट है एवरेस्ट की सबसे तेज चढ़ाई का रिकॉर्ड बनाने वाली महिला पर्वतारोही हैं तशांग इन हंग, तशांग इन हंग, और ये हांगकांग की हैं। और ये चर्चा में जो रही हैं, चर्चा में जो रही हैं ये क्या है कि एवरेस्ट पर सबसे तेज चढ़ाई का रिकॉर्ड इनके नाम है किया है इन्होंने, तो इस कारण से ये चर्चा में रही हैं। नेक्स्ट है शिरीषा बांदला, शिरीषा बांदला हैं और चर्चा में रहने का कारण है इनका कि जुलाई 2021 में भारतीय मूल के अमेरिकी नागरिक हैं शिरीषा बांदला, और अंतरिक्ष कंपनी वर्जिन गैलेक्टिक के अंतरिक्ष यान वीएसएस यूनिटी के माध्यम से अंतरिक्ष की यात्रा की है इन्होंने। वीएसएस यूनिटी के माध्यम से इन्होंने क्या की है, अंतरिक्ष की यात्रा की है, ठीक है। चलिए आगे नेक्स्ट है धृति बनर्जी, धृति बनर्जी और इनके भारतीय प्राणी सर्वेक्षण विभाग की पहली महिला निदेशक के रूप में इनको नियुक्त किया गया। इंपॉर्टेंट होगा कि हाल ही में धृति बनर्जी को भारतीय प्राणी सर्वेक्षण विभाग की पहली महिला निदेशक के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है जोयिता मंडल, जोयिता मंडल क्यों चर्चा में है और चर्चा में रहने के कारण क्या कि भारत की पहली ट्रांसजेंडर लोक अदालत में क्यों न जज बनी है, ठीक है। भारत की जो प्रथम ट्रांसजेंडर लोक अदालत है उसमें ये इनको जज बनाया गया है और ये इस कारण से चर्चा में बनी हुई है। कुछ अन-, अन्य जो राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति पद पर नियुक्त हुई हैं कुछ महिलाएं हैं और उन्हें भी देख लेते हैं। जैसे होंडुरास की राष्ट्रपति, होंडुरास की राष्ट्रपति जो नियुक्त की गई हैं वो शियामाद्रो, शियामारो कास्त्रो को होंडुरास की राष्ट्रपति के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। और नजला बोडेन रोम धाने, नजला बोडेन रोम धाने इन्हें ट्यूनीशिया के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है, ये भी चर्चा में रही है। और बारबाडोस की प्रधानमंत्री नियुक्त हुई हैं Dame Sandra Mason, Dame Sandra Mason.
बारबाडोस की प्रधानमंत्री के रूप में, पीएम के रूप में इन्होंने शपथ ली। और सामिया सुलूहू हसन, ये भी कौन है, ये तंजानिया की राष्ट्रपति बनी हैं और ये भी चर्चा में रही थी। और नेक्स्ट है माल्डोवा के राष्ट्रपति हैं माइया सेंडू, ठीक है, माइया सेंडू हैं, ये माल्डोवा की राष्ट्रपति के रूप में इन्होंने शपथ ली है। तो ये कुछ हमारी कुछ महिलाएं थी जो राष्ट्रीय, ठीक है, जो नेशनल और इंटरनेशनल फील्ड्स में ये किसी ना किसी फील्ड्स में चर्चा में रही, इन्हें नियुक्त किया गया या इन्होंने कुछ ऐसा काम किया जिस कारण से ये चर्चा में बनी रही हैं। आप पूरा वीडियो देखें एक बार, और पूरा वीडियो देखने के बाद में एक से दो बार इसको फिर से देखें जिससे कि आपको ये तैयार हो जाएं। और डेफिनेटली है यहाँ से आपको प्रश्न बनेगा ही बनेगा, यहाँ से कोई ना कोई प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा आपको, थोड़ा सा टाइम लगेगा, इसको एक बार देखेंगे और देखने के बाद में आपको अच्छे से याद हो जाएंगी। और इन्हें आप नोट डाउन भी कर सकते हैं जिससे कि आप अच्छे से अपनी प्रिपरेशन को धार दे सकें। तो चलिए फिर वॉचिंग करने के लिए आपका धन्यवाद, लेकिन चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ही जाएं और बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि हमारा नोटिफिकेशन आपको वीडियो के आते ही प्राप्त हो जाए, जिससे कि आपको कोई भी वीडियोस हमारे मिस ना हो। तो चलिए फिर आगे फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।